पॉरजीत, हाँ क्या हाल है? ठीक हाल है ठीक हाल है? तो, क्या परिसानी है कुछ तो जै शुख है? हाँ क्या परिसानी है? जब चलू, थोड़ी दे चलू, साश पोल जाओ है अच्छा और दोडने ही लगापाता? ना अच्छा, इसकूल जाता है? तो पड़ता भी है, इंट्रेस्ट भी है, इंटिलिजेंट भी है और अपने माबाप का एकलोता सहरा, एकलोती संतान है, अब इन लोगों के सामने एक अजीब परिशानी है, यदि आप लोग इसके लिए कुछ कर सकते हैं, तो किरपया कॉंटेक्ट करें और कमेंट में अपन है, ऐसा करने पर सांस फूल जाती है और शरीर नीला पड़ जाता है, इसी कारण कोई स्कूल भी उसे अपने यहां एडमिशन देने की जहमत नहीं उठा पाता, दरसल सुरजीत के दिल में छेद है, जिसका पता सुरजीत के माता-पिता को बच्पन में ही चल चुका था, ज लेकिन सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर्स की तरफ से सुरजीत के माता-पिता को सिर्फ निरासा ही हाथ लगी है, दूसरी तरफ अगर हम प्राइबेट अस्पतालों की बात करें तो सुरजीत के पिता की माली हालत ऐसी नहीं है कि वह प्राइबेट अस्पतालों में अपन हूँ जो कि अपने बेटे के लिए पिछले 12 साल से परिशान है जी हाँ ये सुर्जीत है और इसके दिल में छेद है ये इसका पिता है जिसका नाम पपू है और पपू अपने बेटे की इस समस्या को लेकर जब से उसका जन्म हुआ है तभी से परिशान है बड़े-बड़े ह जानेंगे कि क्या कुछ उसके सामने परिशानी आ रही है और क्या आज वो आप लोगों से अपनी बात कहनी चाहता है सर हम जब इसे हम बहुत परिशान है जब सी पैदा हुआ सी सम रहता एक महीना तो शी साकट चार्ज दिया किसी और ने दिया हम पैसा है नहीं तो फिर व पैस्ट में पंडग फेन पान तो अनोंने एक साल हूं भर्ति की याता याता दिपावली क किर घ्रता हती जब एक विल पड़िया अपेरों की टेंप etrहती कर दस दिन बहुत ऺटा तो तो कोई प्रशन नहीं है, बोले इसके आयू कम है और ऐसे से बात है, हमें बसकी नहीं है, तुमने बताया था कि तुम किसी ऑस्पिटल में गए थे, वहाँ पैसे ज्यादा की मांग की थी, कि इसके खर्चा ज्यादा आएगा इलाज में, इस तरह की कोई बात हुई थी? प्राइबे ल Two के ज्यादा खर्चा आएगा, तो सरकारी बारे बोले लिए नहीं हम दे, उससी दॉक्त और से बात की थी। तो वो आज भरति करा दूगा का दूगा भरति करवा दिया फिर भी बात चैंसिल ऊगई है उट डाक्टर भोला कि में पास केस नहीं है इसका जिसके पास केस करेगा और लिकाल दिये वह ना हमारे बस कीना ही कोई चेद के कारान कोई समस्या आती है इसके सामने क्या होता चले सांश फूले नील पढ़ जाए चले आगे को तो नील पढ़ जाए हम गोद में लेकर चले इसे बच्चों को पढ़ने कमी देमास्टर लोगनों कहें कि हमारे बस की नहीं हमने पढ़ांगे इसको कुछ हो जागा तो तुम हमते बच्च ले लोगे मैं की नहीं इतो भगवान के हाथ में तो वोला हम पढ़ांगे नहीं कई जिगज़ अमने पढ़ा दो पच्चे को गहन नहीं हम नहीं पढ़ांगे मने कर देते हैं तो समने आम इसको टूशन लगवा दिया क्यों कुछ मेल पढ़ लेगा इसी बगल में जाता है टूशन पने वहाँ टूशन लबारकाश का अब बारा साल का बच्चा को क्या करें उसी फैत हमने किया पढ़ानी की टूशन की नहीं इस कुर्म कोई लेता नहीं मने करें सरकाई मने कर दें प्राइबेट मने कर दें तो दोस्तों लगबग बारा साल का समय बीच चुका है इस बच्चे के जन्म को और उसके बाद में इनके यहां कोई और संतान उत्पत्ती नहीं हो पाई है और एक यही बच्चा इनके पास है और इसके दिल में छेद है आप देख सकते हैं बारा साल के हिसाब से इसकी बात कर चुके हैं अब प्राइबेट में क्या वेवस्था है दिल के छेद की समस्या को लेकर वो मैं तो नहीं जानता लेकिन जो बता रहा है पपो कि इसने सरकारी डॉक्टर से बात की है और उनका कहना है कि हम एलाज करने में आसमर्थ हैं तो प्राइबेट डॉक्टर से प्राइबेट डॉक्तर दे बात करें गें तो पहले पूछना चाहिए ना किसी जरीय से कितना इलाज में खरचा आएगा कैसे इसको परिसानी दूर होगी नहीं मैंने किसे पूछा भी नहीं क्योंकि प्राइबेट वालते में बात क्यों करें पैसा नहीं कुछ बज़की न जो तो है नाखिशर्मा टवर्स है वो देखता हूँ एक डाक्टर उसके संदूने केस है को यह विमने करें पर और नाम भूलाओ में और राकिशर्मा करतें पिषया है तुर तो चिंता रहती है यह विद्धिंक काफी है नगा पर्टेम फिर मने और दिल्च हो सकता है भर सकत पर दोस्तों अब पप्पू के और उसके परिवार के सामने ये एक समस्या है कि वो क्या करें इसका कहना है कि प्राइवेट में डॉक्टर्स के सामने जाने की हिम्मत नहीं है क्योंकि पैसा इसके पास नहीं है दूसरी बात जब सरकारी डॉक्टर्स एम्स के डॉक्टर्स ही हाथ जाड़ रहे हैं तो ऐसे में क्या करें तो इसने अपने माध्यम से आपको अपनी वेता सुनाई अब आपके जरिये से आपको जो लगता है आप कमेंट में अपनी बात कह सकते हैं और अगर इसके लिए कुछ कर सकते हैं तो ये आपके हाथ में है अपने बेटे के इलाज को लेकर यह दमपती काफी परेशान है इन्हें हर वक्त अपने बेटे की चिंता लगी रहती है मेरा आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है और विंती है कि यदि यह वीडियो देखकर आपके पास इसके लिए कोई सॉल्यूशन अत्वा राय हो या किसी भी प्रकार से आप इन लोगों की मदद कर सकें किर्पया कमेंट बॉक्स में लिखें या संपर करने की कोशिश करें ताकि एक गरीब की कुछ मदद हो सके तो दोस्तों इस बच्चे के लिए इसके परिवार के लिए इसके माबाब के लिए मेरी आप से ये रिक्वेस्ट है कि यदि आप इसके लिए कुछ कर सकते हैं तो प्रकार हाथ बढ़ाईए हेल्प कीजिए